तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं One Credit Card को एफडी के अगेंस्ट अप्लाई करने की। अगर आपके पास कोई भी credit card नहीं है और आप अपना सिबिल इंक्रीज करना चाहते हो तो ऐसे में आप एक एफडी के अगेंस्ट credit card apply करके अपना सिबिल इंक्रीज कर सकते हो। तो इस वीडियो में गाइस मैं आप लोगों को कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से One Credit Card को आप एफडी के अगेंस्ट अप्लाई कर सकते हो, क्या क्या डॉक्यूमेंट होते हैं और कितना मिनिमम एफडी करके आप इसका credit card ले सकते हो। तो सबसे पहले आप लोगों ने वन स्कोर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद अगर आप नए यूजर हैं तो उस पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेना है। उसके बाद आपका जो भी सिबिल स्कोर वगैरह होता है यहाँ पे बता दिया जाता है। उसके बाद अगर आपका सिबिल स्कोर काफ़ी अच्छा होता है तो यहाँ पे आपको pre approve one credit card का ऑफर भी मिल जाता है। अदरवाइज आपका सिबिल खराब होता है तो आप इसको एफडी के अगेंस्ट अप्लाई कर सकते हो, जो कि यहाँ पे देख सकते हो your one card is approve बताया जा रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको एक एफडी करना पड़ेगा तभी ये कार्ड आपको मिलने वाला है। तो उसके लिए सिंपली गेट वन कार्ड का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे गाइस आप लोगों को बेनिफिट वगैरह भी बताए जाएंगे, जो कि इस कार्ड पे आपको फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट मिलने वाले हैं। कोई भी एनुअल चार्जेस आप लोगों को नहीं देना है और नो कॉस्ट ईएमआई का भी ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। इसके बाद अनलॉक वन कार्ड का ऑप्शन आ रहा है, देन इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद गाइस यहाँ पे आप लोगों को दो ऑप्शन दिए जाते हैं। एक तो यहाँ पे इनकम वेरीफाई का, अगर आप एलिजिबल होते हो तो यहाँ ऊपर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके आप अपनी इनकम वगैरह वेरीफाई करके बिना एफडी के ये कार्ड अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर आपके पास इनकम वेरिफिकेशन वाला ऑप्शन ओपन नहीं होता तो ऐसे में आपको एफडी ही करना पड़ेगा, जो कि क्रिएट एफडी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से यहाँ पे आप लोगों को कुछ बेनिफिट बताए जाएंगे। अब यहाँ पे गाइस आप लोग एक सिक्योर कार्ड अप्लाई कर रहे हो जिसपे कि आप जितने अमाउंट की एफडी करते हो उसकी हंड्रेड परसेंट लिमिट आप लोगों को यहाँ पे मिलने वाली है। यानी कि अगर आप पाँच हज़ार रुपये की एफडी कर रहे हो और उस बेस पे आप credit card apply कर रहे हो तो आपकी जो कार्ड की लिमिट है वो पूरे के पूरे पाँच हज़ार की मिलने वाली है। प्लस इस पे सिक्स पॉइंट फाइव का इंटरेस्ट रेट भी मिलने वाला है। यानी कि यहाँ पे आपके डबल फायदा होने वाला है, आप लोगों की एफडी भी हो जाएगी, इस पे इंटरेस्ट भी मिलेगा, प्लस आप लोगों को credit card भी मिल जाएगा और प्लस यहाँ पे आप लोगों का सिबिल भी इंक्रीज होगा अगर आप लोग टाइम से यूज करेंगे और टाइम से credit card का बिल पेमेंट करेंगे तो। इसके बाद प्रोसीड विद एफडी का ऑप्शन आ रहा है, देन इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद इस अपने सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे गाइस देख सकते हो कि आपको फिर से इस प्रकार के ऑप्शन यहाँ पे दिखाए जाएंगे। अब यहाँ पे गाइस इस कार्ड पे आप लोगों को फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट भी मिलेंगे, प्लस आप लोग इस एफडी को कभी भी विड्रॉ कर सकते हो, यानी कि आप कभी भी अपने अमाउंट को अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो अपने एफडी को cancel करके, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आपको मेटल कार्ड लेना है तो उसके लिए पचास हज़ार रुपये की आपको एफडी करनी पड़ेगी, या फिर उससे कम की एफडी करते हो तो आपको प्लास्टिक का ही कार्ड मिलने वाला है। अभी इसके बाद सिंपली हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक अमाउंट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे मिनिमम आप पाँच हज़ार रुपये की एफडी कर सकते हो। पहले इस पे मिनिमम दो हज़ार रुपये की एफडी करके आप इसका credit card apply कर सकते थे, लेकिन अभी जो है मिनिमम पाँच हज़ार रुपये की ही एफडी आप लोगों को करना पड़ेगा, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पे मैं दो हज़ार रुपये एंटर कर रहा हूँ तो ये अमाउंट यहाँ पे नहीं ले रहा है, जो कि यहाँ पे मिनिमम पाँच हज़ार रुपये की एफडी करना पड़ेगा। मैक्सिमम आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे अमाउंट एंटर कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिर्फ पाँच हज़ार की एफडी करने वाला हूँ। अमाउंट एंटर करने के बाद कंफर्म का ऑप्शन आ रहा है, चलिए हम कंफर्म पे क्लिक करेंगे। अब कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपकी एफडी की समरी दिखाई जाएगी, ठीक है। जैसा कि हम यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये का एफडी कर रहे हैं। उसके बाद हमारा जो कार्ड की लिमिट मिलने वाली है, यानी कि जो क्रेडिट लिमिट मिलने वाली है वो पाँच हज़ार रुपये की मिलने वाली है, ठीक है। और हमें जो इस अमाउंट पे एनुअली रिटर्न मिलेगा वो मिलेगा तीन सौ पच्चीस रुपये का, यानी कि हम पाँच हज़ार रुपये की एफडी कर रहे हैं तो सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट के अनुसार से तीन सौ पच्चीस रुपये सालाना हमें इंटरेस्ट दिया जाएगा। अब यहाँ पे कार्ड की बात करें, जो कि यहाँ पे देख सकते हो credit card टाइप, तो यहाँ पे प्लास्टिक का कार्ड हमें मिलने वाला है। जैसा कि हम यहाँ पे पचास हज़ार से कम अमाउंट की एफडी कर रहे हैं तो इस पर हमें जो है प्लास्टिक का ही कार्ड मिलेगा। अगर हम पचास हज़ार से ऊपर की एफडी करते हैं तो उस पर हमें मेटल credit card दिया जाता। इसके बाद अपने सामने प्रोसीड का ऑप्शन आ रहा है, प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। अब प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख लेते हैं कि हमारे सामने नेक्स्ट कौन सा ऑप्शन ओपन होता है। तो यहाँ पे तो इसके बाद हमारे सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ चुका। तो simply get one card now का ऑप्शन आ रहा है, चलिए हम इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद देख लेते हैं कि हमारे सामने नेक्स्ट कौन सा ऑप्शन ओपन होता है। तो यहाँ पे हमें जो है one card metal credit card application download करने के लिए बोला जा रहा है, यानी कि जो वन स्कोर का दूसरा एप्लीकेशन है जिससे कि आप इसका credit card मैनेज कर सकते हो, तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए बोला जा रहा है। तो आप लोग सिंपली इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे एंड इसके बाद इसको ओपन कर लेंगे। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आने वाला है, ठीक है। तो गाइस हमें जो है अपना वही मोबाइल नंबर डाल के इसको साइन इन करना होगा, यानी कि जिस एप्लीकेशन से हमने वन स्कोर एप्लीकेशन को साइन इन कर रखा है उसी मोबाइल नंबर से इसको साइन इन करना होगा। तो आप लोग जैसे एप्लीकेशन को साइन इन कर लेते हो उसके बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे एक पिन सेटअप करना होता है, जिससे कि आप जब भी इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे ये पिन एंटर करके आपको एप्लीकेशन को ओपन करना होगा। पिन सेटअप करने के बाद आप जैसे कंफर्म पे क्लिक करते हैं उसके बाद आपके सामने नेक्स्ट ऑप्शन ओपन हो जाएगा, गेट One Card का ऑप्शन आ रहा है, देन इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे गाइस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि यहाँ पे आपका फुल नेम उठा लिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना mother name and father name enter करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सिंपली आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने एक नेक्स्ट ऑप्शन ओपन हो जाएगा, ठीक है, जो कि यहाँ पे आपको अपने कुछ एम्प्लॉयमेंट डिटेल वगैरह फिलअप करनी होंगी। तो चलिए यहाँ पे मैं फटाफट से अपनी एम्प्लॉयमेंट डिटेल फिलअप कर देता हूँ। आप सैलरी, सेल्फ एम्प्लॉयड, स्टूडेंट जो भी है वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसी प्रकार से आप प्रोफेशनल पे जो भी है, आप जो भी काम करते हैं वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप लोग थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे और यहाँ पे आप लोगों को अपनी एनुअल इनकम बतानी होगी, ठीक है। आपकी जितनी भी एनुअल इनकम है वो आप लोग यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप लोग थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको मैरिटल स्टेटस बताना होगा कि आप सिंगल हैं या फिर मैरिड है, जो भी है वो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को नो वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप थोड़ा सा नीचे आएंगे और नेक्स्ट का ऑप्शन आ रहा है, देन नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि यहाँ पे आपको कुछ परमिशन वगैरह देना होगा इसको, ठीक है। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि यहाँ पे गाइस आप लोगों को इसकी जो भी टर्म एंड कंडीशन है इसको यहाँ पे टिक कर देना है और देन कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि यहाँ पे आप लोगों को एक अपनी सेल्फी अपलोड करना होगा। तो देन यहाँ स्टार्ट का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करके आप लोग अपनी एक सेल्फी अपलोड कर लेंगे। तो सेल्फी अपलोड होने के बाद गाइस आप लोगों के सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे गाइस आपको अपनी अकाउंट डिटेल वेरीफाई करनी होगी, ठीक है। यानी कि आप जिस अकाउंट से पेमेंट करोगे, जो अकाउंट यहाँ पे लिंक करोगे उसको वेरीफाई करना होगा, जिससे कि आप जो भी पेमेंट कर रहे हो, जो भी एफडी कर रहे हो, आपको उसी अकाउंट से वो पेमेंट करनी होगी। और आप जब भी उस एफडी को cancel करोगे तो उसी अकाउंट में आपका ये अमाउंट ट्रांसफर करा जाएगा। तो यहाँ पे गाइस आप लोग जो है अपनी बैंक डिटेल फिलअप कर लेंगे। बैंक डिटेल एंटर करने के बाद कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, चलिए कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपका जो अकाउंट है वो वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। और आपके अकाउंट में एक रुपये डिपॉजिट कर दिया जाएगा इनकी तरफ से। इसके बाद अपने सामने कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, चलिए हम कंटिन्यू पे क्लिक करके बाकी का भी प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं।
तो देन कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे गाइस आप लोगों को पेमेंट करना होगा। आप जितने का भी एफडी कर रहे हो उस अमाउंट की आपको पेमेंट करना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो पेमेंट करने के लिए आपको कई सारे ऑप्शन दिए जा रहे हैं, ठीक है। यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हो, बैंक ट्रांसफर भी कर सकते हो एंड नेट बैंकिंग से भी ये पेमेंट आप लोग कर सकते हो। लेकिन आप लोगों को ये पेमेंट करना है अपने उसी अकाउंट से जो अकाउंट आप लोगों ने यहाँ पे ऐड करा। तो चलिए मैं फटाफट से ये पेमेंट भी यहाँ पे कंप्लीट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मेरी जो पेमेंट है वो कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद अपन थोड़ा सा यहाँ पे वेट करेंगे, इसके बाद ऑटोमेटिक हमें ये बैक कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मेरी जो पेमेंट है वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी है। तो देन इसके बाद चलिए हम जो है यहाँ ओके वगैरह पे क्लिक करके इसको देख लेते हैं कि हमारे सामने नेक्स्ट कौन सा ऑप्शन आता है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे गाइस आप लोगों को एक नॉमिनी ऐड करना होगा। तो आप जो भी नॉमिनी, जिसको भी नॉमिनी ऐड करना चाहते हो वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट करके नॉमिनी की डिटेल ऐड कर देंगे। तो आप जैसे नॉमिनी की डिटेल ऐड कर देंगे उसके बाद ऐड नॉमिनी का ऑप्शन आ रहा है, देन इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद गाइस आप थोड़ा सा यहाँ पे वेट करेंगे। अब गाइस यहाँ पे आप लोगों को अपना करंट एड्रेस कंफर्म करना होगा, यानी कि आपको अपना एड्रेस ऐड करना होगा, जो कि गाइस यहाँ पे आपके एड्रेस सजेस्ट करे जाएंगे। अगर इनमें से कोई एड्रेस आपका है तो आप उस पर टिक कर सकते हो, उसको सेलेक्ट कर सकते हो। लेकिन इनमें से कोई भी एड्रेस आपके आधार से मैच नहीं होता है तो नीचे देख सकते हो ऐड न्यू एड्रेस का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करके आप अपना आधार वाला एड्रेस यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो मेरा एड्रेस पहले से ही यहाँ पे ऐड है, मैं उसको सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ नीचे आएंगे और देन यहाँ पे गाइस आपको इसकी जो भी टर्म्स है उसको एग्री करना होगा, यानी कि ऊपर वाले ऑप्शन को टिक करना होगा और उसके बाद कंफर्म का ऑप्शन आ रहा है, देन कंफर्म पे क्लिक कर देना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद गाइस आपका जो कार्ड है वो इस प्रकार का आ जाएगा, यानी कि आपके कार्ड के ऊपर जो नाम आने वाला है वो यहाँ पे आप लोगों को दिखाया जाएगा। अगर आप इसको चेंज करना चाहो तो सिंपली इसको चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। यानी कि आपको अपने credit card के ऊपर जो भी नाम चाहिए वो मैनुअली यहाँ पे एंटर कर सकते हो। लेकिन हमें यही नाम चाहिए तो हम सिंपली कंफर्म पे क्लिक करेंगे, उसके बाद फिर से कंफर्म पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट करेंगे, हमारा जो कार्ड है वो सेटअप हो रहा है, ठीक है। यानी कि हमारा जो एफडी के अगेंस्ट credit card है वो जनरेट हो रहा है। तो यहाँ पे अपने को कुछ भी नहीं छेड़ना है, ना ही रिफ्रेश करना है, ना ही बैक बटन प्रेस करना है। तो यहाँ पे जस्ट 10 से 15 सेकंड सिर्फ वेट कर लेना है। इसके बाद ऑटोमेटिक ही हमारा जो कार्ड है वो जनरेट हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो गाइस कि हमारा जो कार्ड है वो जनरेट हो चुका है, यहाँ पे Activate करने के लिए बोला जा रहा है। अब यहाँ पे हो सकता है कि आप लोगों को कुछ दिखाई ना दे रहा हो, क्योंकि इस वाले स्टेप की स्क्रीन रिकॉर्डिंग यहाँ पे अलाउड नहीं है। तो अगर आप लोगों को यहाँ पे कुछ भी शो नहीं कर रहा तो यहाँ पे आपको कार्ड Activate करने का ऑप्शन दिया जा रहा है, ठीक है। तो अभी मैं क्या करता हूँ कि इस वाले पार्ट को स्किप कर देता हूँ और जो भी प्रोसेस मैं करता हूँ वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो आप लोग जैसे इस वाले स्टेप को कंप्लीट कर लेंगे, यानी कि वर्चुअल कार्ड को Activate करने का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कर लेंगे, तो यहाँ पे जैसे आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपका जो वर्चुअल कार्ड है वो जनरेट हो चुका है एंड उसको आपने Activate कर लिया। तो यहाँ सिंपली डन पे क्लिक करेंगे। डन पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। जहाँ पे स्वाइप टू पे का भी ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पे गाइस आप क्लिक करते रहोगे, स्क्रॉल करते रहोगे तो आपके सामने इस प्रकार के ऑप्शन आते रहेंगे। तो देन यहाँ गेट स्टेटस का ऑप्शन दोबारा से आ रहा है, तो अभी हम सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस इसको कुछ परमिशन यहाँ पे देना होगा, तो आप देन इसको परमिशन वगैरह यहाँ पे अलाउ कर देंगे, जो भी परमिशन आपसे ये मांग रहा है। इसके बाद फाइनल स्टेप में आप आ जाएंगे एप्लीकेशन के होम स्क्रीन पे और यहाँ पे देख सकते हो भैया कि हमारा जो कार्ड वगैरह है वो जनरेट कर दिया गया। अब इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए हमने कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह यहाँ पे अपलोड नहीं करा, यानी कि हमने कुछ भी यहाँ पे नहीं दिया हुआ। जैसा कि हमने वन स्कोर एप्लीकेशन से स्टार्ट करा था तो वहाँ पे हमारे डॉक्यूमेंट ऑलरेडी लिंक है, तो हो सकता है इसके कारण यहाँ पे हमें कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड ना करना पड़े। तो यहाँ पे देख सकते हो गाइस कि हमने लाइफ एफडी के अगेंस्ट एक credit card apply कर लिया, ठीक है। और यहाँ पे गाइस आपका जो है लिमिट वगैरह भी बताया जाएगा, ठीक है। और बाकी कई सारे फीचर आप लोगों को इस पर मिलने वाले हैं, जो कि यहाँ से आप लोग अपने कार्ड का नंबर वगैरह देख सकते हो। यहाँ से आप जो है अपने मेटल कार्ड को Activate कर सकते हो, इस कार्ड पे कौन से ऑफर चल रहे हैं वो देख सकते हो। आप अपने एफडी अकाउंट को यहाँ से मेंटेन वगैरह भी कर सकते हो, यानी कि मैनेज कर सकते हो। तो यहाँ पे फाइनली हमारा जो वर्चुअल कार्ड है वो Activate हो चुका है। अब इसके बाद बात करते हैं फिजिकल कार्ड की। तो गाइस फिजिकल कार्ड जो है आपका तीन से दस दिन के अंदर आपके एड्रेस पे डिलीवरी कर दिया जाएगा और उसको Activate करने के लिए यहाँ पे देख सकते हो Activate वन कार्ड का एक ऑप्शन आपको दिया जा रहा है। जब भी आपको फिजिकल कार्ड रिसीव होता है तो उस पर आप लोगों को एक क्यूआर कोड दिया जाता है, जिसको स्कैन करके आप अपने फिजिकल कार्ड को Activate कर सकते हो। इसके साथ ही साथ आप अपने कार्ड को ट्रैक भी कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो व्यू स्टेटस का ऑप्शन आ रहा है, तो आप लोग देन इस पर क्लिक करके अपने कार्ड को यहाँ से देख सकते हो कि आपका कार्ड प्रिंट हो चुका, डिलीवरी के लिए निकल चुका या फिर नहीं निकल चुका। तो यहाँ पे देख सकते हो थ्री से टेन वर्किंग डेज का समय यहाँ पे बताया जाता है। इसके बाद अगर आपको अपने कार्ड डिटेल देखना है तो आप सिंपली कार्ड पे क्लिक करेंगे। कार्ड पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके कार्ड की सभी डिटेल आप लोगों के सामने आ जाएंगे, जैसे कि card number, C V V, expiry date और आपका नाम। यहाँ पे आप लोगों को सभी डिटेल मिल जाएगी। आप कॉपी पे क्लिक करके अपनी कार्ड डिटेल यहाँ से कॉपी कर सकते हो एंड ऑनलाइन पेमेंट के लिए इसको यूज कर सकते हो। तो इस प्रकार से काफ़ी आसानी से आप One Credit Card को अप्लाई कर सकते हो एफडी के अगेंस्ट, जिसपे कि आपको कोई भी इनकम प्रूफ या फिर कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना होता है। तो ये काफ़ी अच्छा कार्ड है। अगर आपको अपना सिविल वगैरह ठीक ठाक करना है तो आप इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हो। मिनिमम पाँच हज़ार रुपये की एफडी करके ये कार्ड आप लोग ले सकते हो। अब यहाँ पे गाइस हमारा जो वर्चुअल कार्ड है वो इंस्टेंट Activate हो चुका है, हम इसको कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। अब सिर्फ हमें वेट है अपने फिजिकल कार्ड की, जैसे हमें फिजिकल कार्ड रिसीव हो जाता है उसको Activate करके हम ऑफलाइन पेमेंट के लिए भी उसको यूज कर सकते हैं। तो I hope guys कि आप लोगों को थोड़ी बहुत ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर थोड़ी बहुत ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बाकी चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.